आज हम बनाने जा रहे हैं टमाटर के बहुत ही टेस्टी भरमा पकौड़े। इन्हें बनाना बहुत आसान है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं टमाटर भरवा पकौड़े। हम आपको इसे काट के भी दिखाते हैं कितना सुपर सॉफ्ट है और दिखने में भी कितना टेस्टी लग रहा है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं टमाटर भरवा पकौड़े। उसके लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई में दो से तीन बड़े चम्मच तेल को अच्छे तरीके से गर्म कर लेंगे। फिर हम उसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। उसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप बारीक कटी हुई प्याज और एक छोटा चम्मच लहसुन बारीक कटा हुआ और इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से पकाएंगे। हम प्याज को हल्का गुलाबी होने तक पका लेंगे। अब हमारी प्याज पक चुकी है तो अब हम इसमें डालेंगे आधा कप बारीक कटी हुई हरी शिमला मिर्ची और इसे भी दो मिनट तक अच्छी तरीके से पकाएंगे। अब दो से तीन मिनट बाद अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप टमाटर और डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और अब हम इन सभी चीज़ों को दो से तीन मिनट के लिए अच्छे तरीके से पकाएंगे। अब हमारे टमाटर पक चुके हैं तो अब हम इसमें डालेंगे एक आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच Amchur powder और बस अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला देंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक कप उबले हुए और रफली मैश्ड आलू। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला देंगे।
अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच काली मिर्ची पाउडर और थोड़े से फ्रेश धनिया पत्ते और आधा कप ग्रेट करा हुआ Paneer. और बस अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला देंगे और हमारी stuffing बन कर के तैयार है। अब हम stuffing को अच्छे तरीके से 10 मिनट के लिए ठंडा करेंगे। अब हम लेंगे 1 कप बेसन, उसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच Amchur powder, आधी छोटी चम्मच अजवाइन। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप अजवाइन के पत्ते। यहाँ पर हमने अजवाइन के पत्तों को बारीक बारीक काट लिया है। उसके बाद अब हम इसमें बेसन में हम अपने अजवाइन के पत्तों को ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा-थोड़ा पानी करते डालते जाएंगे और इसका एक घोल बना करके तैयार कर लेंगे। अब हम लेंगे 4 टमाटर। यहाँ पे जो हम टमाटर लें वो हल्के से टाइट होने चाहिए। तो बस अब हम टमाटर के ऊपर के हिस्से को काट लेंगे और जो बीच का उसका मटेरियल होता है उसे चम्मच की मदद से निकाल लेंगे और टमाटर को अच्छे तरीके से खाली कर लेंगे। हमारे एक टमाटर खाली हो चुका है। अब हम इसी तरह सभी टमाटरों को खाली कर लेंगे। उसके बाद हम अपने खाली करे हुए टमाटरों के अंदर अच्छी तरीके से stuffing भर देंगे। अब यहाँ पे हमने तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लिया। तो हमने जो बेसन का घोल बना करके तैयार करा था उसमें हम अपने स्टफ्ड टमाटर को अच्छी तरीके से कोट कर लेंगे और हम अपने गरम तेल में उसे डाल देंगे और अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक सभी टमाटर के पकौड़ों को सेकेंगे। हमारे Tamatar Ke Pakode सेक करके तैयार है। तो बस अब हम इन्हें तेल में से निकाल लेते हैं और एक टिश्यू पेपर पर रख लेंगे ताकि इनका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो टिश्यू पेपर एब्जॉर्ब कर लेगा। और बस हमारे टमाटर के भरवा पकौड़े बन करके तैयार है और आप लोग देख सकते हैं कितने टेस्टी लग रहे हैं। तो अगर आप लोगों को रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ ट्राई ज़रूर करना।
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live.